नमस्कार, मैं हूं Dr. Baby Sharma और आज मैं सिर्फ कुछ टर्म्स को क्लियर करना चाहूँगी जिनके बारे में लोगों को आमतौर पर कंफ्यूजन हो जाती है, जैसे कि heart attack and heart failure. Generally हमारे आसपास के लोग क्या मानते हैं कि ये दोनों टर्म्स एक ही होती हैं, लेकिन इनमें थोड़ा सा माइनर सा डिफरेंस है। Heart attack एक अलग कंडीशन होती है, Heart Failure एक अलग कंडीशन में होता है, जो कि मुझे लगता है कि इतनी जानकारी तो हर बंदे को होनी ही चाहिए, चाहे वो मेडिकल ग्रुप से है चाहे वो नॉन मेडिकल ग्रुप से है। क्योंकि जो कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ है यानी हार्ट और ब्लड वेसल्स, जितनी भी आर्टरीज है, वेन्स हैं, जो रक्त की धमनियाँ हैं, उनकी जो बीमारियाँ हैं और हार्ट की बीमारियाँ हैं, वो आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो रखी हैं, खासकर इंडिया में। और जितनी कोरोना से या कोविड से जितनी डेथ नहीं होंगी जितनी हर साल आपकी कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ की वजह से होती है। तो मैं इस ये जो टर्म हमारी heart attack, heart failure and stroke, ये थोड़ी सी तीनों सिमिलर सी लगती हैं, थोड़ी सी कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं, तो मैं आपको वन बाय वन क्लियर करती हूँ कि इन तीनों में क्या-क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Heart Attack की। देखिए, Heart Attack एक सिंपल सी बात है। इसका मतलब होता है कि हार्ट को, जो आपके दिल को ब्लड सप्लाई होती है खुद को, उसको वो बंद हो जाना, कम हो जाना, रुक जाना। उस कंडीशन में हार्ट अपना काम प्रॉपर अपने ढंग से नहीं कर पाता। देखिए, बॉडी में जितने भी पार्ट्स होते हैं, बॉडी की हर ऑर्गन को, हर सेल को काम करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? ऑक्सीजन की, न्यूट्रिशन की। न्यूट्रिशन इसमें सब कुछ आ गया आपका, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स, जो भी आप खाना खाते हो, जो भी अच्छी चीज़ें इंटेस्टाइन में से एब्जॉर्ब होती हैं, वो आपकी बॉडी के हर सेल तक जाती है। किसके थ्रू? ब्लड के थ्रू। तो ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन ये तो चाहिए हर सेल को अपना काम करने के लिए। तो हार्ट भी तो एक ऑर्गन है, उसको भी तो काम करने के लिए ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन चाहिए। तो हार्ट की जो ब्लड सप्लाई होती है, जिसको हम कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, उनमें एकदम ब्लॉकेज हो जाना मतलब sudden loss of blood supply to the heart. अगर आपकी ब्लड की जो ब्लड सप्लाई है, अगर उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, खुद हार्ट को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, तो फिर वो पूरी बॉडी में ब्लड कैसे पहुंचा सकता है, कैसे काम करेगा? उसको अपना पंपिंग एक्शन करने के लिए जो डाइट चाहिए वो डाइट उसको नहीं मिल पा रही है। तो इस केस में आपके क्या होता है, Heart Attack हो जाता है। ठीक है, मतलब उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन, प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल रही है। एंजाइना का पेन होता है, सबको पता है, चेस्ट में भारीपन होता है, लेफ्ट साइड में, इनर साइड में इसका पेन होता है। कभी कभी शोल्डर में या बैक में भी पेन महसूस होने लग जाता है, घबराहट होती है, स्वेटिंग होती है। जो जनरल सिम्टम्स है, आजकल सबको इसके सिम्टम जानता है। ये एक मेडिकल इमरजेंसी होती है। एंजियोग्राफी से हम पता लगा सकते हैं कि कितनी ब्लॉकेज है, किस हद तक आपका जो ब्लड सप्लाई है ऑक्सीजन की वो रुकी हुई है, और ये आपका ऑपरेशन वगैरह से, सर्जरी वगैरह से, या इवन आयुर्वेद कहता है कि बिना सर्जरी भी आप इसको एक रिवर्सिबल बना सकते हो, अपनी आर्टरीज़ को हेल्दी रख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें थी आपकी Heart Attack के बारे में। अब हम बात करते हैं Heart Failure kya hota hai। देखिए जनरली दोनों चीज़ों को एक ही माना जाता है, लेकिन मैं आपको बताती हूँ Heart Failure में जो आपकी हार्ट की मसल्स हैं, देखिए मसल्स ये एक मस्कुलर ऑर्गन है, मसल्स का बना हुआ है, तो जो हार्ट की मसल्स है वो वीक हो जाती है, आपका दिल कमज़ोर हो पाता है और वो आपकी बॉडी की ब्लड सप्लाई की ज़रूरत को पूरा नहीं कर पाता है, उसकी जो पंपिंग एक्शन है वो इतना नहीं कर पाता, जिसकी वजह से लास्ट में Heart Failure हो जाता है। Heart Failure जो है वो हार्ट की या आर्टरीज़ की किसी खुद की बीमारी की वजह से भी हो सकता है, लेकिन जनरली ज़्यादातर केसेस में इसका कारण कोई दूसरी बीमारी होती है। सपोज कीजिए कि आपको लंग्स की या किडनी की कोई डिजीज़ है, तो आपके लंग्स की और किडनी की डिजीज़ की वजह से हार्ट पे वर्कलोड बढ़ जाता है, यानी उस पर काम का ज़्यादा प्रेशर आ जाता है, ज़्यादा काम का प्रेशर अब वो उसकी आपूर्ति नहीं कर पा रहा है, उसकी मसल्स इतनी कमज़ोर नहीं है। इसको हम कंजेस्टिव Heart Failure भी बोलते हैं कि वो आ, हमारी बॉडी की ज़रूरतें पूरी कर सके इतना वो हार्ट पंप ब्लड नहीं कर पाता है, उसकी मसल्स वीक हो जाती है, हार्ट कमज़ोर हो जाता है और बॉडी में साइड बाय साइड कोई और डिजीज़ आपके ज़रूर मिलेगी। ज़्यादातर केसेस में हाई बीपी और जो कोलेस्ट्रॉल आपका जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है उसका ज़्यादा होना और ओबेसिटी, डायबिटीज़ या किडनी डिजीज़ या कोई लंग डिजीज़, इनमें सीएचडी यानी कंजेस्टिव Heart Failure जो सीएचएफ होता है वो सबसे ज़्यादा देखने को पाया जाता है। अब Heart Failure आपका दो तरह का हो सकता है, राइट Heart Failure और लेफ्ट Heart Failure. देखिए हार्ट के चार चैम्बर्स होते हैं, दो ऊपर की तरफ, दो नीचे की तरफ। जो लेफ्ट वाले दोनों चैम्बर्स है ना, वो पूरी बॉडी को प्योर ब्लड सप्लाई करते हैं। प्योर ब्लड मतलब ब्लड विद ऑक्सीजन, इसको हम कहते हैं प्योर ब्लड, और ब्लड विद कार्बन डाइऑक्साइड ये होता है इम्प्योर ब्लड। तो जो लेफ्ट साइड के चैम्बर्स होते हैं ना हार्ट के दोनों, वो पूरी बॉडी को प्योर ब्लड सप्लाई करते हैं। और जो राइट साइड में क्या होता है, राइट साइड में ऊपर वाले चैम्बर में तो पूरी बॉडी का इम्प्योर ब्लड आ जाता है, फिर वो नीचे वाले में जाता है, नीचे वाले से फिर वो लंग्स में जाता है, लंग्स से वो प्योर होके आता है, मतलब राइट साइड के जो चैम्बर्स है वहाँ से आपके लंग्स में इम्प्योर ब्लड जाएगा और वो प्योर होके फिर लेफ़्ट साइड में आ जाएगा, और जो लेफ़्ट वाले चैम्बर्स हैं वो आपको पूरी बॉडी में प्योर ब्लड सप्लाई करते हैं। तो जो कंजेस्टिव Heart Failure होता है वो लेफ़्ट साइड वाला ज़्यादा कॉमन होता है, लेकिन हम जनरली यही बोलते हैं, हम ये नहीं बोलते कि लेफ़्ट साइड का हुआ है या राइट साइड का हुआ है, बोलने में यही बोला जाएगा कि Heart Failure है। तो Heart Failure का मतलब आप समझ गए होंगे, दिल की बीमारी की वजह से भी हो सकता है, बॉडी में किसी और बीमारी की वजह से भी हो सकता है, आपकी बॉडी ज़्यादा डिमांड कर रही है ब्लड की, जो कि आपका ब्लड सप्लाई नहीं कर पाता, या तो भाई उसकी मांग ज़्यादा है या फिर आपका हार्ट कमज़ोर है, वो नहीं कर पाता पंपिंग एक्शन और लास्ट में आपके ऑर्गन्स डैमेज हो जाते हैं। तीसरा केस जो इसी से रिलेटेड है, लेकिन वो है स्ट्रोक। स्ट्रोक में सेम Heart Attack वाली कंडीशन होती है, उसमें क्या है, सप्लाई रुक जाती है, लेकिन ये होता है सारी चीज़ें आपके ब्रेन में। इसको हम brain stroke भी कह सकते हैं, सिंपल स्ट्रोक भी कह सकते हैं। मतलब ब्रेन की किसी भी वेसल की आपकी ब्लड सप्लाई रुक जाती है किसी भी वजह से, वहाँ पे या तो स्पाज्म हो जाए, स्पाज्म मतलब ये आपके सिकुड़ जाती है वहाँ की आर्टरी, या फिर वहाँ पे बर्स्ट हो जाए वो आर्टरी, हेमरेज हो जाए, तो इस्चेमिक भी बोल सकते हैं। इस्चेमिक मतलब वहाँ की सप्लाई आपकी ख़त्म हो गई है, हेमरेजिक मतलब वो फट गई है वहाँ से, हेमरेज हो गया, बर्स्ट हो गई है। क्यों? हाई बीपी की वजह से। ये भी एक हार्ट से रिलेटेड ही प्रॉब्लम है। या तो बीपी आपका बहुत ज़्यादा है, या आपने बहुत ज़्यादा किसी चीज़ का तनाव ले रखा है, या जैसे ब्लॉकेज होती है हार्ट की आर्टरीज़ में, वैसे ही ब्रेन की आर्टरीज़ में भी ब्लॉकेज हो जाती है। क्या कारण है? जो आपका एलडीएल है, बैड कोलेस्ट्रॉल है, उसका बहुत ज़्यादा अमाउंट में होना और आपकी बॉडी में फ्री रेडिकल्स बहुत ज़्यादा होना, जो मैं अच्छी तरह से क्लियर कर चुकी हूँ, फ्री रेडिकल्स एलडीएल का ऑक्सीडेशन करके कैसे ब्लॉकेज शुरू कर देते हैं। तो जो स्ट्रोक होता है वो आपके सिर्फ ब्रेन में होता है, आपकी ब्रेन की जो ब्लड सप्लाई है वो रुक जाती है और ये एक क्विकली मेडिकल इमरजेंसी होती है। इसमें आपको तुरंत पेशेंट को हॉस्पिटलाइज कराना होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा डैमेज होता जाएगा उतनी ज़्यादा आपकी nerve cells, brain cells damage होती जाएंगी। और ब्रेन एक ऐसा ऑर्गन है जिसकी सेल्स आप रीजनरेट नहीं कर सकते हो, वो एक परमानेंट डैमेज होता है, इरिवर्सिबल डैमेज होता है, जिसको कि वापस अपनी पहले वाली पोजीशन में नहीं लाया जा सकता। इसके भी कई कारण, इसमें जो आपको साइन सिम्टम्स यही देखने को मिलते हैं कि सुनने समझने की शक्ति थोड़ी सी पेशेंट की डाउटफुल सी हो जाती है, या उसको किसी भी एरिया में, बॉडी के किसी भी एरिया में सुन्नापन या जैसे पैरालिसिस टाइप का फील होता है, चक्कर आना, बेहोशी आना, ये सारे इसके लक्षण होते हैं। हाई बीपी, ओबेसिटी, डायबिटीज़ या कोई भी कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हो, उसकी वजह से भी आपको brain stroke हो सकता है। तो I hope कि आपको ये तीनों टर्म्स अच्छी तरह से क्लियर हो गई होंगी, क्योंकि ये तीन वर्ड्स ऐसे हैं जो जनरली मुझे लगता है आज की तारीख में हर बंदे ने कहीं ना कहीं सुन रखे हैं, किसी की फैमिली में, किसी के आसपास में, आ, हमारे गली मोहल्ले में। तो Heart Attack, Heart Failure और brain stroke, इन तीनों चीज़ों के डिफरेंस को समझिए और अपने हार्ट को हेल्दी रखिए। कैसे, ये मैं आपको बहुत अच्छी तरह बता चुकी हूँ एंटीऑक्सीडेंट से। तो अपनी डाइट में एंटीऑक्सीडेंट्स को बढ़ाइए और किसी भी कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ से छुटकारा पाइएगा। धन्यवाद।